अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो आप लोग। चार पांच वीडियो के बाद malta से रिलेटेड ये वीडियो में एक गुड न्यूज़ शेयर कर रहा हूँ आप लोगों के साथ में। इससे पहले malta से रिलेटेड जो भी वीडियो बनाया मैंने, उसमें जो नेगेटिव अपडेट थे वही दिया था। और देखिए, न्यूज़ या इन्फॉर्मेशन जो भी हो बताना तो पड़ेगा ही ना, चाहे वो पॉजिटिव हो या फिर नेगेटिव हो। malta गवर्नमेंट ने रिसेंटली बहुत तरह के चेंजेस कर दिए, आप लोग को पता होगा। वर्क परमिट आने में लोगों को प्रॉब्लम हो रहा है, वीज़ा में प्रॉब्लम हो रहा है, ड्राइवर का तो वीज़ा के उम्मीद ही छोड़ दीजिए फ़िलहाल के टाइम के लिए। ऐसा नहीं कि नहीं आएगा, आएगा, बट अभी के टाइम के लिए। मेरा एक ग्रुप है malta ड्रीम करके, उसमें बहुत सारे लोग जुड़े हुए हैं। एक ग्रुप में हज़ार से ऊपर है, फिर दूसरा ग्रुप बनाना पड़ा, उसमें भी हज़ार के करीब में लोग हैं। अब जिन लोगों ने malta के लिए अप्लाई किया था मेरे रेफरेंस में, बहुत सारे लोग डर रहे थे कि वर्क परमिट नहीं आ रहा। आसिफ भाई को आप लोग जानते होंगे जो कुवैत में है, आ, उनका कोई दोस्त का वर्क परमिट जो है ना रिफ्यूज़ हो गया। आइडेंटिटी malta भी आइडेंटिटा हो गया, मालूम होना चाहिए आप लोग को, चेंज हुआ है, पिछला वीडियो में बताया था, उसका नाम भी बदल दिया। इतना बदलाव हो रहा है आइडेंटिटी malta में, पता नहीं कौन नया बंदा बैठा, वो पूरा इतना चेंज कर रहा, चेंज कर रहा, हर एक चीज़ को चेंज कर दिया वो। तो आइडेंटिटा से बहुत सारे लोगों का वर्क परमिट रिफ्यूज़ हुआ है। पहले वीज़ा रिफ्यूज़ होता था, अभी वर्क परमिट भी रिफ्यूज़ हुआ है। क्यों हुआ है? सिंपल लॉजिक है भाई। आइडेंटिटी malta या फिर आइडेंटिटा कह लीजिए, वो लोग वर्क परमिट देने से पहले पूरा वेरीफाई करते हैं कि कौन एजेंसी या फिर कौन कंपनी ये वर्क परमिट दे रहा है थर्ड कंट्री के वर्कर को। आप लोग को याद होगा, पिछले वीडियो में बताया है, वर्क परमिट देने से पहले कंपनी को वांट शो करना पड़ता है जॉब प्लस पे। malta गवर्नमेंट को दिखाना पड़ता है कि मेरे को ये वर्कर चाहिए और इसके लिए मैंने कोशिश किया कि शेंजन से ही वर्कर मिले, एड चलाया, उधर से नहीं मिला, तब जा कर के मैं थर्ड कंट्री से वर्कर हायर कर रहा हूँ। ये रूल है वहाँ का। अगर बिना एड दिखाए जॉब प्लस पे, बिना अपॉर्चुनिटी दिए शेंजन के लोगों को, कोई डायरेक्ट थर्ड कंट्री से वर्कर बुला रहा है तो वेरिफिकेशन के टाइम रिफ्यूज हो जाएगा उनका वर्क परमिट, नहीं देगी गवर्नमेंट। तो जो लोग इलीगल तरीके से ज़्यादा दिमाग लगा के लोगों को बुलाना चाह रहे थे, उन्हीं का रिफ्यूज़ हुआ है वर्क परमिट। अल्हम्दुलिल्लाह हमारा जो एम्प्लॉयर है वो इस तरह का काम नहीं करते।
अच्छी बात यह है कि हमारा जो बॉस है ना, वो एक फ़ीमेल है और पर्सनली जो है ना, उनका जो नेचर है वो काफ़ी अच्छा है, लोगों के बारे में सोचते हैं। नहीं तो आज के डेट में ज़्यादातर लोग सेल्फिश होते हैं, उनको सिर्फ अपना पैसा से मतलब रहता है। तो जितने भी लोग डर रहे थे कि भाई वर्क परमिट भी रिफ्यूज़ हो रहा, हमारा क्या होगा, अभी कल रात में दो लोगों का आ गया वर्क परमिट। एक बंदा सरागो कंपनी में काम कर रहा सऊदी में, एक भाई मेरे कुवैत में है। ये लोग का सबमिशन कब हुआ था मैं बता रहा हूँ, जून में हुआ था। जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, जून का एंड में हुआ था। तो पाँच महीना लग गया भाई इनका वर्क परमिट आने में, पाँच महीना। मेरा कितना दिन में आया था? दो महीना भी नहीं हुआ था, अंठावन दिन में आ गया था। मैं इसलिए बोलता हूँ, यूरोप का काम कोई भी कराना चाहते हो, बहुत पेशेंस की ज़रूरत है, बहुत ज़्यादा एक्सट्रीम लेवल का पेशेंस चाहिए। ये ज़्यादा बकाओगे ना गल्फ़ की तरह नहीं हो पाएगा। ये लोग भी डर रहे थे, इनके फ्रेंड्स का जब रिफ्यूज़ल आया ना वर्क परमिट ही, बहुत डर रहे थे लोग, shanewar भाई क्या होगा नहीं होगा। मैंने बोला भाई पेशेंस रखो, हमारे साथ इंशाल्लाह गलत नहीं होगा, क्योंकि हम लोग लीगल तरीके से सही तरीके से काम कर रहे हैं। और इनका आ गया तो चलो एक सुकून मिला। अब जल्दी से इनका भी सबमिशन कराना है। उसके बाद इनके पीछे में जितने लोग हैं जो घबरा रहे हैं ना, वो भी पेशेंस रखिए भाई, आ जाएगा। इसके अलावा आप में से किसी और ने अगर अप्लाई किया है कहीं से भी, तो पेशेंस रखिएगा, क्योंकि अभी वर्क परमिट आने में टाइम लग रहा है। ये नवंबर ख़त्म होने के बाद ना दिसंबर से फिर से वहाँ सीजन के लिए तैयारी शुरू हो जाएगी, फिर धनाधन वर्क परमिट आएगा। देख लेना आप लोग, वर्क परमिट भी आएगा, वीज़ा भी आएगा। वो लोग बड़ा मुडियल है यार उधर के लोग, जब ज़रूरत रहता है ना तब जल्दी जल्दी क्लियर करते हैं, और जब ज़रूरत नहीं रहता है तब बड़ा तंग करते हैं लोगों को। चलिए इस वीडियो में इतना ही। चैनल पर नए सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि इस तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आप लोग आगे भी मिलते रहेंगे। वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। अच्छा भाई, ये वीडियो मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ फ्राइडे के दिन दस नवंबर को, और एक और अच्छी अपडेट ये है, विकास का और तौफीक का, वो दोनों का भी वर्क परमिट आ गया अल्हम्दुलिल्लाह। तो कुल मिला के देखिए इसी वीक में हमारा चार वर्क परमिट फिर से आ गया है। अब दुआ कीजिए आप लोग, वर्क परमिट तो आ गया, वीज़ा भी इनका आ जाए। लेकिन यहाँ पे भी मैं अल्लाह का शुक्र करूँगा, बहुत सारे लोगों का वर्क परमिट ही रिफ्यूज़ हो रहा है। हमारा एटलीस्ट वर्क परमिट तो आया ना, ये एक साइन है कि काम जो है देखो जेन्युइन हो रहा। नहीं तो बहुत सारे लोग मार्केट में ऐसे होते हैं ना भाई, जो आपका पैसा खाने के लिए आपका वर्क परमिट का सबमिशन करते हैं, उसमें से कुछ कमीशन अपना रख करके बाद में बोलेंगे तुम्हारा पैसा रिटर्न कर देंगे। उनको पहले से पता रहता है कि इनका वर्क परमिट भी नहीं आएगा। तो इस तरह का धंधा भी चल रहा मार्केट में, ऐसे लोगों से बचिए आप लोग।